सब्गित त्रिकों का शमूह जिसे हम बोलते हैं सब्तर तभि मतलब होता है के क्लेक्शन तो क्लेक्शन आप पे हम साथ के क्लेक्शन के इसा से टर्म्स रहेंगे उंसको journalism इस्पस करेंगे तो जैसे कि त्री वी दबल ट्रियो पस्टम्ब तरी रोग मारेयें तो महां पर तिनly का ग्रूप है हम वापे इसकश करेंगे तो लेट्स कंटिनील इस्प्तर त्रीक मतलब होता है साथ क्लेक्शन आप सेवें सब्सक्रीड इस सब्सक्रीड जो पहला त्रिक है साथ त्रिक में से मतलब जो साथ का यह तो की तिन जौब बना गवा है उन में से जो पहला हमारे जो गुड़ूब है क्टा living फ इसे की तो धे यह संag नौनेर यह म५्य क्या चौंब कि करें एक ब्रूल की फोल्मिशन जुब महांसरे良쁨 होता है in that same manner हमारे बोडी के अंदर जो बोडी के नरिश्मेंट के लिए बोडी के एक प्रॉपर एज के लिए ओके तो आयू बढ़ाने के लिए तो यह सभी का जो फैक्टर होता है ऐसे तीन फैक्टर हमारे आपर बताएगे तो जो उसके लिए कॉमें स्लोक आया हुआ तो ट्रे उपस्तंब आयिती आहार सवत्न न्व्रह्मचर्य गोर थेन तो तीन अवपस्तंब ही 3 फिलर हैं वह क्या है आहार सवत्न ऊपन अथ्य्क्राइप के अया आहार मतलब कर्थे हैं यहार अलब्रें य совतर जो हम लेते हैं नौर्मल चाहिए जैसे कि अगर हमारा वातshi है तो हमें स्ने बहुत इंपोर्टिटम और उसके साथ जो विरुदभार में क्या होता कि हम वहां पर एक प्रुद्ध कर सकते हूं छसे हम बोल सकते हैं फिर जो कंते अभीझाइच्छ व्याम कि भीट में हम मिलाते हैं जो हमारा जो लिए और हमारा जो अर्छ में तो यह विर्ध आहर को रिलेट करते हैं तो कहने का मतले चूल जो हमारा उता है जो अहार वाला जो फैक्टर है यह बहुत ही बढ़ा दो हमें एब करता है तो आहार हमारा बहुत ही अच्छे तरीके से होना चाहिए ठ्रॉट अवर इज आपना मतलब पर तरीके का एक नीद की प्रॉपर स्लिप यानि की वहां पर जीसे हम बोलते हैं जो बोलते हैं तो एवरीडेइट टू तेन हावर्स हमें स्लिप लेना चाहिए तो निद्रा एक बहुत ही बड़ा एभी रोल प्ले करता है यानि कि निद्रा के अलग-अलग फंक्शन आते तो निद्रायत्म सुक्कम दुकम कार्श्य बलाबलम ओके तो महां पे व्रिश्यता क्लिवता ज्यानम अज्यानम जीवितम नच्चर तो ऐसे कॉमन स्लोग आता है कि निद्रायत्म स तम पतां समयोखनेश्य ब्लाबलम ऐसी कि मIST दुकम inhद्याक है अग्यानम अज्च्ट में सुक्क्वलन जीवितम स्वपनेश्य यहां पर टर्म दिया गया है और ब्रह्मद चर्य में आता है कि यूर्मली जो हमारा जब भाल्य वस्ता यहां पर estão जिसे से हम बोकर हम स्टेज भूआ वस्ता प्लिद्यlove ettum लिए कि इवा वस्ता में जब संभोग होता है तो कॉंबिनेशन जब होता है कि female and male जब महां पर marriage होता है तो without marriage होता है यानि कि महां पर कोई indulgen नहीं होता है with the female तो उसको ब्रह्मचर्य बोलते हैं तो the following is by the following this aha people we can the three pillars of the body annaquy get maintained so ahar Nidra and that is never brahmach are not indulging in family life okay तो उनका कोई family plan नहीं होता है यानि कि female से उनका कोई संभोग नहीं होता है तो उसको ब्रह्मचर्य बोलते हैं तो following the ahaam and brahmacharya is the main pillars of बॉड़ी और वह क्या करते कि एक प्रॉपर एज को मेंटेन करते हैं तो वह था देट इस अबॉट तरे ओपस संबर तो यहां पर अभी हम देखेंगे ट्रीवीद बल ओके तो त्रीवीद बल में क्या होता है कि यहां पर तीन टाइप के बल पाजाते हैं यानि कि त्री को देख रहते हैं कि कि हैं इस सहाजम कालम युकती कृति में बन तो मतलब मतलब नॉरमिल आगर आपको बता दें तो सहाज departments मतलब कि अगर व्यूर्ण जब कोंसप्षिन होता है यानि कि जब आपा मेल और मेल का स्पम और सीमिल का जब ओवम आप पी मीटिंग होता हुशका तो स्पम और ओवम जैसा हमारा रहता है उसके जो डियन ने के वो कैसा है उसके ओपर different होता है कि हमारे कितने हम जब bald होगे तो वहाँ पर हमारा कॉम सा बल होगा तो जो वह बल रहता है उसको हम क्या बोलते है सहज बल बोलते हैं तो शरीड और मन का जो बल होता है वो parents के recording रहता है यानि कि parents पर dependent रहता है तो during conception सबसे कम हमारे बल जो रहती है वह बाल्यावस्ते में तो लो बल यानि की वहां पर हमारा जो अल्पबल विद्यमान रहता है और जो यह वा वस्ता जो समय होजा तो लो हैं जो काल के फैक्टर पे भी हमारे बल कितने होते हैं अगेन काल का एक स्सेख्ट्र होता है कि जैसे कि हमारे पास जो रितु बताएगे रितु व faj en इनसे चाहिब के एंदर बहुत ही ज्यादा होता ने कि बॉडडी के अंदर बहुत ही ज्यादा है वहाँ पे स्टेंट एरे चीद रित्व होने के उजेसे यानी की शीशी रितु और हमने जो बल होती होता है तो य्यूट अबित यह मोर्मड करता को होता है कि की चप्तिक मतलब यह है कि अभी हे हां पर हीamm जूर्ड माजा होता है वह पेंट्स आप पीपल्ड होता है की हम् जिसे कोखेंड़ और रिच जो टू क्लास मेर जो डिवाइड होता है हमारे जो इंडिया का जो पॉपॉलेशन होता है तो जो पूर पीपल के जो पर्सन अध्य है उनको nutritious food और वगेरा यह सब नहीं मिल पाता है और जो हमारे जो rich conditions के जो families के जो members होते हैं वो easily every one glass of milk every वो घृत का शेवन करते हैं वहाँ पर then almonds, cashew nuts यह सब वगेरा खाते हैं तो इसके वज़े से जो immunity आती है इसके वज़े से उनको strength मिलता है तो युकती कृत बोलते हैं तो यह man-made बनाएवा रहता है उनका कि वो decided रहता है कि वो कैसे आदमी ले सकता है तो जैसे poor condition का तो mal nutrition उसको यानि कि proper उसको food नहीं मिलता है तो हम अधर की बात ही चोड़ सकते हैं तो कहने का मतलब है कि यह man-made रहता है युकती कृतर रहता है तो नॉर्मली यह बल जो हम आहार से ग्रहन कर सकते हैं उसको हम युकती कृतर बोलते हैं तो यहां पर एक्सपेंशन दिया हुआ है तो strength from a child to its adult strength उसको हम सहज बल बोलते हैं जो कि माता पिता से यानि कि parents से हमें गेन हुआ रहता है और college मतलब मतलब बता है कि strength which depends on the season and its आयो वस्ता तो आयो वस्ता में व्रिद्दा वस्ता में सबसे कम बल आती है और जो हमारा जो जो बाल्य वस्ता रहते है उसमें भी हमारा हीन बल रहता है लेकिन जीवा वस्ता जो रहता है हमारा पर अधिक बल रहता है देन युकति कृत्पन्द अहार डिपेंडेंट स्टेंथ वह यह जो मैंने बताया कि जो rich person रहते है वह easily nutrition foods highly minerals foods वगेरा खा सकते हैं लेकिन जो पूर लोग रहते हैं वह उनको माल लिट्रेशन की प्रब्लम देखी जाती है तो त्रिविद बल यही रधा है सहज बल कालेज बल और युकति कृतबल नेक्स्ट जो सबतर त्रिक का जो पॉइंट है थर्ड त्रिक that is nothing but the त्री आयतन आयतनम मतलब बता है कि कारण ओके तो disease को produce करने का जो आयतन होता है जो कारण होता उसको हम बोलते है त्री आयतनम तो तीन आयतन बताये वह कौन-कौन से है और सात में इंद्री आर्थ संयोग कालम करमम चा दिर्शकतम तो वहाँ पे तीन कारण बताये गया वो कौन सा मेरे पास two eyes हैं और जिस किसी भी object को मैं देख रहा हूं तो जो देखने माला जो मेरा object है उसको मैं अर्थ बोलूँगा इंद्री अर्थ बोलूँगा और जिससे मैं देख रहा हुआ उसको इंद्री और इंद्री अर्थ के बीच में जो relation होदा उसको हम क्या बोलते हैं की इंद्रियार्ती संयोग उसको मोलते हैं तो सह्त्मी इंद्रियृत 하lles संय मतलब जो सहयोग निए डइंदраш को टो बुलते है संयोग मतलब ऑभ जो नेचर का जो एनकी जो नौर्मल जो बोलते की गृष्मृ रितू वरिशाइच अर जो हमारा next that is nothing मुटे चीत रितू तो नौर्मल ली अगर हम नौर्मल परसंड को बोलेंगे तो कितने टाइक पिस रहते हैं वह वहाँ पर अगेन नेक्स लाइन उसका आता है कि हीन मिठ्य आती होगे न ओके तो तता पुनस्त्रे विदा तो ऐसा वहाँ पर स्लोक की कंपलेशन होता है तो कहने का मतलब यह कि जो और साथ में इंद्रत सही हो जो कॉबिनेशन यहीं कि जो हमारे पास जो पांच इंद्रिय पताएं चक्षू इंद्रिय घ्राण इंद्रिय ओके तो पांच टाइप के जो पांच टाइप के जो इंद्रिय बताएं उनका अलग-अलग अब्जेक्ट होता है तो वह अब्जेक्ट में मिठ्धा योग अति योग और वहाँ पे हीन योग होता है हीन योग मतलब अगर मैं अपने आखो से बहुत ही छोटे पार्टिकल्स को देखू जो की इन्वीजिबल है लेकिन मैं देखने की कोशिश करूँ तो वहाँ पे क्या है उसका हीन योग है यानि की चक्षू इंद्रिय का हीन योग हो रहा है अगर मैं बहुत ही ऐसा अगर महाँ पे मेरे पास जो श्रवन इंद्रि हैं जिससे मैं शोते इंद्रि भी बोलता हूं तो सुनने की जो कैपेसिटी होती है वो इयर से होती है तो जो इयर की जो कैपेसिटी होती है सुनने की अगर महाँ पे मैं डीजे की आवा सुन रहा हूं तो यहाँ पे क्या हो रहा है सब्सक्रुन को मरा इसों कर नहीं कर गादे सम्ट आइस uses का अतियोग होता है जैसे कि मैं अभी घृण और के बात कर नहीं तो सक कर लाता है यहीं जो जिसको एक particular smell रहता है तो ऐसे घ्राण इंद्रियों का ऐसे वहाँ पे smell लेना चाहिए लेकिन अगर वहाँ पे में bad smell मालुम होने के बाउजूद अगर मैं उसको smelling करता हूँ तो उसका मिठ्या योग होता है यानि कि जो beneficial नहीं है वह में ले रहा हूँ उसका जो combination होता है तो यह सभी में क्या होता है कि उसके वज़े से कारण होता है और व्यादी डवलप होता है तो और साथ में निरता संयोग कालम कालम मतलब परिणाम तो ग्रिश में रितु का मिठ्या योग मतलब कि कभी-कभी क्या होता है कि जो ग्रिश में रितु होती है वह वहाँ पे बहुत का मिठ्ध्ययोग होता है तो ऐसे अलग-अलग मिठ्ध्ययोग अतियोग और हीन 욕 बता गया कि गिरिश्मरित्यग वह गीरी вहिज्ट Amen समर सब्कितं उसमें समर्व का सब्कार्ण का यह कि व्यास द!. तो ये ससे व्यास होता हैं तो एसे थीनो त्यो दहींट 11 अतियोग और वहाँ पे हीन योग होता है कर्म मतलब होता है कि कर्म वहाँ पे शारीरिक कर्म मानसी कर्म वाचिक कर्म तो शारीर के द्वारा हम नॉर्मली जो काम करते हैं तो इसके लिए comments लोग आता है कि महां भें हिंसा इस्तियन ने अधा काम तो चोरी करना तो चोरी अगर नहीं चोरी करना इस्तिय है ये नहीं करना है तो अगर हम करेंगे तो महां भब क्या होता है कि उसका Almost योग होता hy उसके त्रू हमें bads जो words रहे उग उसको pronounce नहीं करना चाहिए या फिर हम बोच सकते कि जब ईूरिंग भोजन लेते तो उसके समय हमें बाते नहीं करना चाहिए तो जब हम बाते करते हैं तो उससे क्या होता है कि वाचिक कर्म का मिठ्ययोग हो रहा है तो कहने का मतलब यह कि शारिरिक कर्म वाचिक कर्म और मांसिक कर्म मैं बता दो कि वहां पर जो हमारे मन के लिए जो बेनिफीशल नहीं है लेकिन हम तब भी उसको देख रहे है और वहाँ पे मन के अनुकूल अगर वो नहीं मिल रहा है जिसे हम चाहिए और तो इसके जिसे होता है कि मानसिक कर्म का मिथ्थायोग मानसिक कर्म का अतियोग और मानसिक कर्म का हीन योग तो इन सभी का हीन योग मिथ्थायोग और अतियोग के वज़े से वहाँ पे कोई भी उद्गम होता है और मतलब production होता है तो वन बावान हम देखेंगे ओके तो अधियोग मिथ्थायोग की हीन योग मेंने बटाया काल का यहां पर फैक्टर राता है कि ग्रिश्मृतु में कभी-कभी कोता है कि अपना जो ग्रिश्मृतु का जो सीजन होता है वह बहुत ही कम टा यहोग होता है तो आती है यहोग सीजन और काल कर्म कर्म का whether聽 कर्म यानि कि में ही कर्म एपने प्रिश करfully कर्म कि निज रोग आगंतुज रोग और वहाँ पर मानसिक रोग तो वहाँ पर जो हमारा निज रोग होता है निज रोग का जो कारण होता है वो निज हेतु होता है यानि कि बॉडी रेस्पॉंसिवल होता है उसके वहाँ पर उस रोग का तो वहाँ पर आपको एरो के तुरू त्री दोस जो बताएगे तो त्री दोस अल्टिमेटली बॉडी में वीशेटेट हो जाते हैं दूटू एनी कांड आफ रिजन होगे तो बॉडी के अंदर उनका वीशेशन होता है दूटू आट महां पे जो डिसी डवलप होता है उसकों बोलते हैं नी जुरोग आगंतु ज जो भी आप टर्मिलोजी दे सकते हो तो आगंतु को रहता है कि एक्ट्रावल लगया है या फिर महां पर कोई सस्त्र यानि कि कोई है नॉर्मल एक हैवी मेटल्स या फिर हैवी कोई रोट से किसी ने अपके उपर प्रहार किया है अगर दूसरा टर्मिलोजी दूखी लुझा है जिसे खेल सके सब्सक्राइब यो जो सब्सक्राइब तो覺 मरिंग फिर हैं जो वाटी ने थे सब्सक्राइब हुए दिसेशनु सक्राइब अगंतु कर्के में अधे अगंतुग से शार्ट दोस्क्राइब तो आगनतुक रोग बोलते हैं यह रहता है कि मन की अनुकूल यह जो वस्तु उसको चाहिए रहता है वह अगर ना लिए तो उसके जिसे मानस रोह हो सकता है या फिर अ प्रिय वस्तु नियस्ट निया कि युचित अच्छा नहीए लगता है लेकिन स्सूर अगर हम उसको करेंगे तो महां पे च्छी कि मानस होता है वो imbalance हमारे हैं पे अलग-अलग तो इस में वहाँ पे वगेरा शिम्टम्स यानि कि जो उसका अत्ती प्रवित्ती संगोवा श्रणाम ग्रंथे अपिवा देन अगें द वीमार्ग गमनम तो यानि कि महाँ पे वीमार्ग गमनम में एक फैक्टर आता है लेकिन उसके उसके अंदर हमारा ब्रेन स्वीटेट है तो ब्रेन अगर हमारा डामेज हो गया तो वो सबसे वाटल औरगान है ब्रेंड हर्ट और जो अंबिलिकस होता है शीरे हिरदे नाभी तो तीन मरम होता है और अस्ती यानि कि कहने का मतलब यह कि होता है कि जो विस्वेशन आफ जो डोस्ट बताएगे हैं उनमें से किसी भी एक दोस्ट या फिर तीन वो दोस्टों का जब प्रकुपित होता है तो वाइव रोग्रके अंतरकत वहां पर जो सातो धातू बताएगे हैं यानि कि अगर कोई प्रकुपित दोश अगर सातो धातू में जाता है या फिर सातो धातू में से कहीं पर्टिकलर धातू में जाता है तो उसके जो डिसीज डवलप होता है उसका हम बोलते हैं बाईयर रोगमार्ग यानि कि बाईयर मतलब होता है कि साथ धातु साथ धातु मतलब रस रक्त मान समेथ अस्ति मर्जा और शुक्र जो बताए गया है यह इनका पात होता है इनका यह रास्ता होता है इन में से वीशेटट दोशा होते वे जाते हैं तो अगर इन में से होते वे जाते हैं इन धातुओं से होते जाते हैं हैं स्कीन से होते जाते हैं तो वह यहां पर आघर करते हैं और शहां कि लोकलाइस हो जाते तो उसको हम बोलते हैं का स्वोचेशंती हो गया विशर्प हो तो जितने भी कि जो प्रोब्लम आते हैं उनको ऍटियो करतЭ हैं अगर हमारा वीशेट जो बोन है अगर फिर संदी को अगर एफिक्ट करता है वीशेटड दोषा तो उसको अगर वे में से वो गया वीश्चेडर दो यह तो वहाँ पे डिसीजppe हो शकता है वह उसकों मुलते हैं मध्यम रोगमार्ग तो चाहें अमवात संदी यह सबी जो प्राउलमावाती है उसकों यांतर के अंतरगत वह reli Пleist Dalais अती सारे व्यादी आती है अब इंतर रोगमार में मतलब आमाशे पक्वासे से रिलेटर यानि की स्टमक, डूड़नम, इंटेस्टाइन इन में जो प्रावलम आता है ये मतलब वीशिटेट दोशा आमाशे इन में से होते वे जाता है और वहाँ पे वो डिसीज डिवलप करता है तो डूटु दाट ग्रहनी अतिसार वगेरा इसा प्रावलम आती है तो उसको क्या बोलते हैं आब देंतर रोगमार बोलते हैं तो कोई भी वीशिटेट दोशा को वीशिटेट जो प्रावपित जो एक प्रावरलमेंट होता है मठ्यम रोगमार हो दे Familien में मर्म अस्ती और संदी का इनौट्यत यह इनका पाथ होता है इनमें से वीशिटेट दोशा ट्रेवल करते है को च्ओं मतलब अवाँ अलग अलग पाथ होता है खशन होता है इनमें में तो आधिव्ब दोशा होते हैं नेक्स्ट जो हमारा जो महाँ पर जो सब्सक्राइब का जो पार्ट है उसमें आता है त्रिविद्व व्याद्य के अंदर तीन टाइप के व्याद्य बताएगे तो पहला व्याद्य आप गेस कर सकते कि अच्छा व्याद्य तो अच्छा व्याद्य किसको बोलते हैं और आप स स्वेवतिय हैं स्वालिद स्वालिद कर तो ltb उपने एक सा बॉप्स चायप आपको समधिंग जैसे क्लिंग हम बोलते तो क्लिनिक लाइक ऐसा अपना गर बनाते और उनमें क्या करते हैं कि जो भी और शारप sudah से related something रहता है यानि कि अगर मैं आयरवेद की बात करो तो वहाँ पर वो वो समाल इकठा कर लेते हैं अपने पास और क्या करते हैं कि जो जो requirement होती है आउशद की तो कुछ उनको आउशद मालूम रहती है कुछ नहीं मालूम रहती है कर रख देते हैं या फिर हम बोलते की यहां फिर वह करने के लिए एक दो याद कर लेते हैं तो कहने का मतलब यह कि वह रियल के वैद्धे नहीं है लेकिन अर्निंग करने के लिए economic earn करने कि Лिए वो अपनी ऐसा dressing coat कर लेते हैं अपना dress court बना लेते हैं अपना जो उनका जो चार दीवार का जो रूम रहता है उनको इस तरह बना देते हैं कि उनको ऐसे did ugh, उनको हम क्या बोलतेvik छद्मचर व्याद्य कोलते हैं कुछ भी उनको knowledge नहीं है लेकिन वो शो कर रहे हैं कि हम वैद्य हैं हम physician हैं दूसरा जो वैद्य आता है सिद्ध शाधित वैद्य आता है सिद्ध शाधित वैद्य में आता है कि वो खुद तो पड़े लिखे नहीं होते हैं और उनके पास कोई भी जो सस्त्र यानि की जो भी instrument वगेरा होता है अगेन वहाँ पर उनको कोई घ्यान नहीं होता है छदमचर वैद्य जैसे ही शिद्यसाधित वैद्य होते हैं लेकिन सिद्यसाधित वैद्य में क्या रहता है कि अगर यह सिद्यसाधित वैद्य में यह बहुत ही बड़े लोग रहते हैं बड़े लोग मीज वह थोड़े इनक यहांने कि वह बड़ा वैद्ध में ही हूं क्योंकि उनके पास धनर रहता है उनके पास इतना मनी रहता है और उनके जो आदर रिश्पेक्ट होता है तो इसके वज़े से पुब्लिक को लगता है कि वह सही बोल रहे हैं तो ऐसा वह कंसिडर हो जाता है कि वह वैद्ध है लेकिनों सिद्ध साधित वैद्ध हुए है यानि कि उनके पास अल्रेडी एक रिलेशन रहता है एक अच्छे वैद्ध से और उसी का फाइदा उटा कर अपने को वह बोलते है कि मैं एक अच्छा वैद्ध हूं ओके मैं वह जो रियल वा का वैद्ध होता है यानि कि इसको मालूम है कि किसको कौन सा मेडिसीन देना है इसको सस्त्र का ग्यान मालूम है इसको सस्त्र का ग्यान मालूम है इंस्ट्रिमेंट का ग्यान मालूम है इसको यह मालूम है कि जो यानि कि जिस प्रकार का जो पेशन्ट आ रहा है उसको किस वे कि इनका जो treatment हुता है treatment करने का तरीका होता है इनमें हमेशा इनको वह पर सफलता मिलती है तो ट्रिविद यानि कि तीन टाइप के ब्याज़े बताएं को चछबम सीद्ध साधित वैद्य और वैद्य गोड़ों से युक्त वैद्य पेनी रीएल हमारे जो फीजिशन होते हैं तो वन बाइवन हम देखेंगे कि थ्री काइंट्स अब मेडिस ने हमारे बताएगे यह पहला जो आता है ओ दैव व्यापाश्रे में आता है दैव व्यापाश्रे में ट्रीट्मेंट यह रहते कि नॉर्मली अगर हम बात करें तो कुछ लोग ऐसे होते कि उनको महाँ पर अद्रिष्ट करमज व्यादी होता है अद्रिष्ट करमज व्यादी एक टाइप आप व्यादी होता है जिन में उनको क्या होता है कि कोई भी कॉजिटी फैक्टर रेस्पोंसिल होता है कोई भी कॉजिटी फैक्टर यानि कि कारण उनको मालुम नहीं होता है कि उनको गल्दी की रहेगी इसकी वजहे से उनको जो जो प्रिजेंट जो बेर्थ हैं उनका उनपरिविश वाले जो बार्ध था उनका उसको फल मिल रहा है तो उन फलों को जो development होती है वो दैवेव आफ़ेश्रे की अंधर कम दा येनी कि I aman कराना उके डिन अनके उसमसें कुछ नियमों को पालन करना बली देना या फिर रह मदते की कि कि सीक्सी कर ऊपहार हार पहार पहना ओ करों या फिर हम वगेरा भी वोते की यातरा टाकर ओगे रहें तो मैं अम्बरनाय यात्र वगेरा सब्सक्राइब कि इसे हमारे कर्म रहते यह इनकी पुश्टीald फीजाती और इनका नास होhy जाता है और हमें दॉर्मल स्टेट में आ सकते है तो यह जो ट्रeat भास है इसका ज्याब हो सब्सक्राइब लें लेते हैं जो next जो medicine होता है उसको हम क्या बोलते हैं यूकति व्यापाश्रे यह हमारा आज का मॉडन का treatment वे हैं यूकति व्यापाश्रे मतलब यह रहता है कि जो हम आरवेद फिजिशन क्या करता है कि एक पर्टिकुलर जो परसन है जो कोई बी पेशन है उसके बल के में माला पहनो हवन कराओ तो यह सबी मांपर बोला गया था युक्टी व्यापश्रे में यहां पे हमें की रिक्वार्मेंट होती है यह और यह सिर्थ को देते हैं हम बोलते हैं की कौन सा दोश महां पर हुआ involvement हुआ है कौन सा दूश्य महां पर दूश्टी हुई यह तो इसके on the basis पर हम उसको एक नया माप मेडिसीन सजेस्ट करते हैं तो यह जो treatment point of view होता है यह जो medicine होता है उसको हम बोलते हैं युकोती व्यापाशुरेव जो हमारा होता है वो सत्व आवजे होता है सत्व मतलब होता है कि तो इसके से रोकना मतलब मन को जो उसके लिए मतलब बॉडी के लिए जो अच्छे अक्टिविटी नहीं है बॉडी के लिए वो अच्छा आहार नहीं है तो वो ना ले मन को इससे रोकना है तो यह जो ट्रीटमेंट आती है उनको हम बोलते हैं सत्व आवजय बोलते हैं यानि कि जो एक्टिविटी है नॉन विनिफीचल जो फूट से मन को इसके तरफ न जाने देना तो यह जो ट्रीटमेंट है यह जो वहाँ पर आउशद आता है तो इनका जो आउशद का जो वेब रहता है तो धी ध्यारिय स्मृति ध्यारिय स्मृति मेधा वहाँ पर बताए कि मनोदी तो उसको इसको जो सरे रहते है तो होता है कि महां पर उसकी मानस रोग के excerpt के वजए से उसके मन को वहाँ पर उसको मालम नहीं तो differentiate नहीं कर पाता है कि what is wrong what is good तो होता है कि वो देन उसको जो अच्छा लगता है वो activity करता है तो जो activity कर रहा है वो तो beneficial नहीं उसके body के लिए तो इसको रोकना वो जो होता है उसको धी ध्यार्यय स्मृति यानि कि इसको stable बनाना और उसको किस तरह उसकी जो memory power रहती है उसको फिर से कैसे लाना कैसे उसको वगेरा जो भी कुछ है तो ध्यार्य स्मृति यह 3 kind of माँपे बताए गया है तो सत्वा उजाए युकुती व्या पश्रे और दैवाब पश्रे यह तीन टीटमेंट बताए गया है तो यह कुती ब्याब पश्रे अगर और इलेबरेट करूं तो वहाँ पर ऐसा बताए गया कि मेडिसीन देते हैं इंटर्नली मेडिसीन देते हैं तो कुछ मेडिसीन इंटर्नली ले जाने के बाद क्या होता है वमन वीरेचन यह सब एक्टिविटी दिखाता है कुछ मेडिसीन अंदर जाने के बाद क्या करता है संशमन हम करता है यानि कि वहाँ पे जो प्रकुपित चुश को बाहर निकालते हैं उसकों शोधन करमों बोलते हैं उनका शमन कर देदा है तो शमन आउसदी यहas लेते हैं यानिकि बॉड़ी में इंटेंडिंट करते हैं तो वह हमारा अंतर परिमार जनम के अंदर कर आता है कि जो हम आउटर कवर एंग याने कि externally जो हम जितना भी करते तो सच अभ्यंग आता है याने कि आय। मसाज आता है उसके बार हमारे पास सच जैसे कि मतलब जो हल्डी जो हल्डी जो ले पाता है तो लेपो का वरण्ड अभ्यंग उद्वरतन ये सभी का प्रावधान स प्राण धानम होता है यहां पर हम इंस्ट्रीमेंटल इक्टिवीड़ी दिखाता है जैसे महां पर परिम्हार्चेर को काटते हैं तो महां पर हम क्या करता है कि सश्त्र पर्म करता है यहाएपे हम चार sv Istra अग इस सपर आए यहाएां कि स्ट्रुमेंटलright अक्टिविटीय बिंटी राती हैं तो इसके rainbow जए टो नौर्मली हमने सब्सक्राव का वलनाम देखा जिनमें हमने त्रिविद्व्यर ब्याद्य देखा अब मerson49 के और इंपोर्टेंट है कि तो कि हमारे जो चरक सहिता होती है उन्में से 11 अध्याय करके आया हुआ है अइसने में बिद्सेयर और बताने के बाद यहिंए कि धनेयशना वा पर्लोक एसना यहां है तो तीन इच्छाओं के बताने के बाद ते संप्तत्रिकों का बरणन किया गया महीसे में इसको आपे वह पर रेसरेंस लिया है और आपको एक्सिश्वन किया ओके that is all about the regarding our today's lecture hope you all like the video thanks for watching the video have a nice day